पर लिए UKG क्लास में English की वरक्षिट होगी तो यह वरक्षिट बच्चों के युनिट टेस्ट में उनके एक्जाम में बहुत ही हल्फुल होने वाली है बच्चों को UKG में English में क्या क्या करवाएं और कैसे करवाएं जो सबी यह सारी वरक्षिट है वो स्लेबस के अकॉर्डि सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें के सबस्क्राइब करें के सबस्क्राइब करें के सबस्क्राइब करें के सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें सबस्क्रा these are vowels, और बाकी जो alphabets होते हैं, वो होते हैं, consonants next question है, name the picture, यहां पर कुछ picture draw की हुई है, उनकी name लिखने है, जैसे सबसे पहले है, lock next है, c, u, pick up, यह सिर्फ three letter words वाले होंगे, क्योंकि बच्चों को इतने ही है, पहले सिखाय जाते हैं, two or three letters वाले next picture is egg next is cap, then hen ten, car, nut, and ten, ten next exercise में बच्चों को ऐसे दो वर्ड दे दिये जाएंगे, वाबल के साथ, तो start करेंगे, बच्चों को कहेंगे कि वे खुद से वर्ड बनाएंगे, जैसे एटी से बनेगा, cat, mat, same sound होनी चाहिए, hat, pen, hen, ten, next, bin, pin, and tin ठीक है, ये एक वाबल है, एक consonant, मतलब कि बीच में वाबल होगा, और side पे क्या होंगे, इनके, consonant, ठीक है, next question है हमारा, write one and many, मतलब कि बच्चों को one and many numbers name करवाएंगे, but इसमें सिर्फ S लगाएंगे, क्योंकि easy level है बच्चों का, तो trees से बनेगा, trees, boys से boys, only add S, books से बनेगा, books, girls, bags, bats, hats, and tables, ठीक है, तो next हमारा है, vowels, use of a and an, a लगाते हैं, जो word consonant से start हो, और an लगाते हैं, जो word vowel से start हो, तो basic बच्चों को ऐसे करवाते हैं, सबसे पहले candle, c is a consonant, a candle, an aunt, क्योंकि यहाँ पर vowel है, a tree, ठीक है, a cup, an eye, an umbrella, तो next हम करेंगे, question number six, question number six में होगा, use of this or that, this होता है, जो जहाँ पर sentence में हम past की चीज़ के बारे में बात करें, और that वहाँ लगाते हैं, जहाँ पर sentence में हम दूर की चीज़ की बात करें, ठीक है, जहाँ पर tree past में है, जो this वाले होगे, उनके आगे picture यहाँ इस साइड होगी, जो that वाले होगे, उनकी चीज़ें जो है, इस साइड रॉकी हैं, जैसे this is a tree, यह past में है, तो this is a tree, this is a mango, तो यहाँ पर apple इस साइड आ गया, तो हम बोलेंगे, that is an apple and that is a heart, ठीक है, मेरी वीडियो पहले भी है, उसमें this, that, these, those, सभी concept लिख रहे हो हैं, अब playlist में जा के देख सकते हैं, यहाँ पर filling the blanks 7, question number 7 है, जो picture draw है, उनका नाम लिखना है, जैसे, जैसे, I have a, this is pen, he sit on a mat, I have two cups, जैसे, dog क्या होता है, pet animal, this is a hut, question number 8 है, match the rhyming words, जो rhyming words है, उनका match करना है, fun, bun, pig, fig, hen, pen, pan, fan, fox, ox, question number 9 है, circle the odd one, इन में से, जो odd है, उसको circle करेंगे, जैसे pen, hen, den, यह सभी same sound है, hat, जो है, this is odd, pot, cup, hot, cot, तो cup is odd, bend, ten, pen, and cat, this is odd, तो parents, यह थी हमारी आज की, UKG के बच्चों के लिए worksheet, English की worksheet, यह बहुत ही basic वाली थी, जो कि बच्चों के एक्जाम में आते ही है, pattern, उसके accordingly बनाई गई थी, तो आप बच्चों को घर पर जुरू पक्टिस करवाएं, ताकि उनकी जो writing skills है, उनकी observing skill है, learning skill है, वो improve हो, और वो अपना एक्जाम जो है, 100% देखिया है, तो मिलते हैं, next video में with new subject, अगर आपको कोई भी video, किसी भी subject के regarding देखनी है, तो प्ले लिस्ट में जाके, आपको सभी videos जो है, वो sequence wise मिल जाएंगे, तो thank you for watching, thank you.